आज हम बनाएंगे इसके लिए चाहिए होगी हमें स्वइन्य चीनी घी, बदाम, मिल्क पाउडर, कोकोनट, शुगर, दूद, दो से तीन ब्रेड अब एक बावल में दो से तीन ब्रेड लें, दूद डालें उसमें और उसको थोड़ा सा मिक्स कर लें अब इसमें एड़ करें शुगर, तो साथ ही एड़ कर दें, मिल्क पाउडर, इन सब चीजों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है, अगर और जुरूरत हो तो थोड़ा सा दूद और डाल देंगे, अब चंम्त से थोड़ा सा ला लें, अब अब हाथ से अच्छे तरह उसको मिक्स कर ले, टाकि उसकी अच्छे सी बोल्स बन जाएं। उसका मिकसर अच्छे से त्यार कर लें। यह देखें इस तरह मिकसर अच्छे से हो गया त्यार अब इसकी छोड़ी बॉल्ट बना लें देखें इस तरह सारी बॉल्ट बना के एक डिश में रख लें अब इन बॉल्ट को एक फ्राइपैन में ओल डाल के उसको जब ओल थोड़ा सा गरम हो जाएगा उसमें हम जो त्यार की हुई बॉल्ट है उनको फ्राइपैन का अच्छा सा कलर आ जाएगा जब देखें एक साइड से थोड़ी थोड़ी हो गई है त्यार उनको पलट दें हमारी बॉल्ट त्यार है अब हम सवईयां त्यार करेंगे उसके लिए थोड़ा सा ओय लेंगे एक पैकेड या जितनी भी आपको रिक्वाइर हो आप सवईयां डालें और उनको फ्राइ कर लें उनका गोल्डन कलर जब आ जाएगा तो आप डन हो जाएंगी यह देखें इसका प्यारा सा कलर आ गया है अब इसमें हमने जो दूद था वो एक लिटर वूद डाल दें उसको इस तरह हिलाते रहें साथ ही चीनी भी डाल दें में जाएँ इस तरह में साथ साथ हिलाते रहें जब उसमें बॉइल आ जाएगा उसके एक 1957 से हिला दें और जो हम ने पहले से तियार किवी MPs हैं वो सारी इसमें डाल दें इस साथ सारी MPs यह रिपने डालक्यों पुर पृर आमम अच्छे से हिला लेगे जब बो जो आ अब हमारा डिजर्ड त्यार है इसी तरह की मोर वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें